राधे राधे दोस्तों, sanskritivlog में आप सभी का स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ कि आप सब अच्छे हैं और मैं भी अच्छी हूँ। तो जैसे कि आप सभी जानते हैं कि ये श्रावण मास चल रहा है, तो इसके शुक्ल पक्ष की जो ekadashi है यानी कि putrda ekadashi, वो आज है। तो मैं उसकी कथा पढ़ने जा रही थी, तो मैंने सोचा क्यों ना आप सभी को कथा का श्रवण पान कराया जाए। श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की ekadashi तिथि को श्रावण putrda ekadashi कहते हैं, जो इस बार 18 अगस्त यानी आज है। साल में आने वाली सभी एकादशियों में से ये ekadashi काफी खास मानी जाती है। मान्यता है कि इस ekadashi व्रत के पुण्य प्रभाव से संतान सुख की वरदान प्राप्त होता है। ekadashi के दिन भगवान विष्णु की पूजा का विधान है। तो इसकी व्रत विधि तो आप जानते ही हैं, जैसे भी सभी करते हैं। श्रावण putrda ekadashi पूजन विधि। भगवान विष्णु को प्रणाम कर दीपक प्रज्वलित करें, धूप दीप दिखाएं, भगवान को फलों व नैवेद्य का भोग लगाएं। अंत में श्री हरि की आरती उतारें और पूजा में तुलसी का प्रयोग अवश्य करें। दिन भर व्रत रहने के बाद शाम के समय फिर से भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी की पूजा करें। इसकी vratkatha इस प्रकार है। द्वापर युग में महीजीत नाम का राजा था, जो बड़ा ही शांति एवं धर्म प्रिय था, लेकिन उसकी कोई संतान नहीं थी, जिस वजह से वह परेशान रहा करता था। राजा के शुभ चिंतकों ने राजा की परेशानी महामुनि लोमेश को बताई, तो उन्होंने बताया कि राजन पूर्व जन्म में एक अत्याचारी वैश्य थे। ekadashi के दिन वे दोपहर के समय पानी पीने जलाशय पर पहुंचे, जहां उसने गर्मी से पीड़ित एक प्यासी गाय को पानी पीने से रोककर वहां स्वयं पानी पीने लगे। राजा का ऐसा करना धर्म के अनुरूप नहीं था। अपने पूर्व जन्म के पुण्य कर्मों के फलस्वरूप ही वे इस जन्म में राजा तो बने, लेकिन एक पाप के कारण वह संतान विहीन है। महामुनि ने बताया कि राजा के सभी शुभचिंतक अगर श्रावण शुक्ल पक्ष की ekadashi तिथि को व्रत रखें और उसका पुण्य राजा को दे दें तो राजा को संतान रत्न की प्राप्ति हो जाएगी। मुनि के निर्देश अनुसार प्रजा के साथ साथ जब राजा ने भी यह व्रत किया तो उसे इस व्रत के पुण्य प्राप्त से कुछ समय बाद एक तेजस्वी पुत्र की प्राप्ति हुई। तभी से श्रावण ekadashi को श्रावण putrda ekadashi के नाम से जाना जाने लगा। तो आपने देखा कि इस प्रकार से हमारी कथा पूर्ण होती है। बोलिए श्री हरि विष्णु भगवान की जय, माता लक्ष्मी की जय। तो धन्यवाद। अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए राधे राधे।